नमस्ते मित्रों, मेरा नाम कुणाल चंद्राकर। अभी अभी नई खबर एक मिली है, जो कि सभी की इच्छा होती है कि उम्र एक जैसा बना रहे, हम बुढ़ापा ना होएं और हमारी आयु भी ज़्यादा रहे। उसके लिए एक रिसर्च चल रहा है जो कि इजराइल में चल रहा है। तो इसमें बुढ़ापा रोकने वाली रिसर्च रिवर्स एजिंग की ये प्रक्रिया हमेशा आपको जवान रखेगी। शोधकर्ता ने दावा किया है कि इस प्रयोग के बाद सिर्फ इन 35 बुजुर्गों की उम्र बढ़ानी बंद हो गई, बल्कि स्वास्थ्य कोशिकाओं के स्तर पर इसका शरीर किसी 25 वर्ष के युवा के बराबर हो गया। यानी सिर्फ तीन महीने में वैज्ञानिकों ने सफलतापूर्वक रिवर्स एजिंग की प्रक्रिया को अंजाम दे दिया। इजराइल के वैज्ञानिक ने एक ऐसा क्रांतिकारी रिसर्च की है जिससे आप हमेशा जवान बने रहेंगे और आपकी उम्र बढ़ना बंद हो जाएगा और आप 75 साल की उम्र से भी 25 साल के जवान जैसा शरीर हासिल कर पाएंगे। जिन बुजुर्गों को ये प्रयोग किया गया, उनका शरीर अब 25 वर्ष के युवाओं के जैसा हो गया है। अगर ये रिसर्च सफल रही तो कोशी कोशिश सिर्फ बुजुर्गों के लिए नहीं बल्कि दुनिया के हर व्यक्तियों के लिए एक वरदान साबित होगा। ये शोध इजराइल की टेल एविव यूनिवर्सिटी और ShamirMedicalCenter के वैज्ञानिकों ने किया है। रिसर्च में चौंसठ वर्ष के उम्र से ज़्यादा उम्र के 35 बुजुर्गों को शामिल किया गया है रिसर्च के लिए। इस रिसर्च में चौंसठ वर्ष से ज़्यादा उम्र के 35 बुजुर्गों पर रिसर्च किया गया और उसे ऑक्सीजन थेरेपी पर रखा गया। तीन तीन घंटा उनको ऑक्सीजन दिया जाता था, लेकिन रुक रुक के तो शुद्ध ऑक्सीजन दी जाती थी। इससे, इसके लिए इन बुजुर्गों को एक प्रेशराइज्ड चैम्बर में भेजा जाता था। ये सिलसिला तीन महीने तक चलता रहा, लेकिन जब इसके नतीजे आए तो इसे दुनिया भर के वैज्ञानिकों को हैरान कर दिया। शोधकर्ताओं ने दावा किया है कि इस प्रयोग के बाद न सिर्फ इन 35 बुजुर्गों की उम्र बढ़नी बंद हो गई, बल्कि स्वास्थ्य कोशिकाओं के स्तर पर इसका शरीर किसी 25 वर्ष के युवा के बराबर हो गया। यानी सिर्फ तीन महीने में वैज्ञानिकों ने सफलतापूर्वक रिवर्स एजिंग की प्रक्रिया को अंजाम दे दिया। जब कोई व्यक्ति अपनी वर्तमान उम्र से कम दिखने लगता है तो उसे रिवर्स एजिंग कहते हैं। वैज्ञानिकों ने अपने प्रयोग में उम्र बढ़ाने वाली दो प्रक्रिया को रोकने में सफलता पाई।
घटने लगी निष्क्रिय हो चुकी कोशिकाओं की संख्या। इसका पहला असर क्रोमोजोम पर दिखाई दिया। क्रोमोजोम शरीर में मौजूद डीएनए से तैयार होते हैं और क्रोमोसोम्स में किसी भी जीव की पूरी जेनेटिक जानकारी छिपी होती है। इन्हीं क्रोमोसोम के आखिरी सिरे में टेलोमीरी टेलोमियर कहते हैं। आसान भाषा में कहें तो टेलोमियर बिल्कुल आपकी गाड़ी से आगे और पीछे लगे बम्पर्स जैसे होते हैं, जिसका काम टक्कर के समय क्रोमोसोम्स को सुरक्षित रखना होता है। क्रोमोसोम्स अपनी संख्या लगातार बढ़ाते रहते हैं और अपनी कॉपीज तैयार करते हैं, मतलब और कॉपी बनने लगते हैं सेम सेम। इस दौरान पुराने और नए क्रोमोसोम को टक्कर से बचाने का काम टेलोमियर ही करते हैं, लेकिन बार बार होने वाली इस टक्कर से टेलोमियर घिसने लगती है और लंबाई में छोटे हो जाते हैं। जब ये लंबाई में बहुत छोटे हो जाते हैं तो फिर क्रोमोसोम्स अपनी प्रतियां नहीं बन पाता। इसी वजह से कई कोशिकाओं का निर्माण बंद हो जाता है। कोशिकाएँ या तो मर जाती है या फिर इसका विकास रुक जाता है और निष्क्रिय हो चुकी यही कोशिकाएँ बुढ़ापे और गंभीर बीमारियों की वजह बनती है। लेकिन वैज्ञानिकों ने अपने प्रयोग के जरिए न सिर्फ टेलोमियर की लंबाई को कम होने से रोका, बल्कि ऑक्सीजन थेरेपी की वजह से निष्क्रिय हो चुके कोशिकाओं की संख्या भी घटने लगी। इससे शोध में शामिल बुजुर्ग की उम्र न सिर्फ रुक गई, बल्कि नई और ताज़ा कोशिकाओं के जन्म लेने से उनका शरीर वैसा हो गया जैसा अक्सर युवावस्था में होता है। ऑक्सीजन थेरेपी के प्रयोग को अपने घरों में ना दोहराएँ। इस दौरान इन बुजुर्गों को लगातार 90 मिनट के लिए ऑक्सीजन नहीं दी जाती थी, बल्कि बीच-बीच में इस प्रक्रिया को रोक भी दिया जाता था। लेकिन शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ने और कम होने की परिणाम ये हुआ कि शरीर के अंदर शुरू हुई इस संघर्ष ने बुजुर्ग को फिर से जवान कर दिया। हालाँकि वैज्ञानिकों ने आगाह किया है कि ऑक्सीजन थेरेपी के इस प्रयोग को लोग अपने घरों में न दोहराएँ, क्योंकि इससे आपके शरीर को नुकसान भी हो सकता है। वैज्ञानिकों के लिए मृत्यु शरीर में आने वाली एक टेक्निकल ग्लिच है। देखो, हम क्या मानते हैं कि जैसे जो धार्मिक व्यक्ति हैं वो मानते हैं कि शरीर जो है वो एक समय के अनुसार ढलते जाता है और ये भगवान ने ऐसा हमको दिया है, ये सोचते हैं। लेकिन वैज्ञानिक लोग ये नहीं सोचते। वैज्ञानिक लोग ये सोचते हैं कि मृत्यु होना मतलब ज़रूर उनके शरीर में टेक्निकल ग्लिच हुआ है, ग्लिच हुआ है, मतलब खराबी आना, शरीर में कुछ खराबी के कारण ये मरा, ऐसा कहते हैं। तो ये प्रयोग इजराइल में हुआ है और कुछ समय पहले इजराइल के इसके ही प्रसिद्ध लेखक युवल नोह हैरारी ने अपनी मशहूर पुस्तक होमो डेयस में लिखी थी कि धार्मिक लोगों के लिए मृत्यु भले ही ईश्वर द्वारा लिया गया निर्णय है, लेकिन वैज्ञानिकों के लिए मृत्यु शरीर में आने वाले टेक्निकल ग्लिच है, यानी एक तकनीकी खामी है जिसके सामने आने के बाद शरीर का पूरा सिस्टम काम करना बंद कर देता है। युवल नो नो हैरारी कहते हैं कि वैज्ञानिक इस तकनीकी खामी को लैब में सही कर सकते हैं और मृत्यु को टाला जा सकता है, यानी इंसानों को अमर भी बनाया जा सकता है। लैटिन भाषा में होमो का अर्थ है मनुष्य और डियस का अर्थ है देवता, यानी युवल नोह हरारी की पुस्तक का टाइटल भी ये बताता है कि आने वाले दिनों में मनुष्य किसी देवता से कम नहीं होगा। और अब वैज्ञानिक लैब में चमत्कार करके इस बात को सच साबित कर रहे हैं। लेकिन ये इस संदर्भ में पहली कोशिकाएँ नहीं हैं, बल्कि इंसान बढ़ती उम्र को रोकने और खुद को अमर बनाने की कोशिश हजारों वर्ष से कर रहे हैं। आयुर्वा आयुर्वेद एक ऐसी चिकित्सा पद्धति है जिसके इतिहास पाँच हज़ार वर्ष से भी ज़्यादा पुरानी है। आयुर्वेद में उम्र को रोकने के लिए जिस पद्धति का इस्तेमाल होता है उसे रसायन कहते हैं। जैसे कि कुछ रसायन वटी आते हैं और संजीवनी वटी आते हैं, इसका भी प्रयोग किया जाता है, जिसके द्वारा हमारी नई कोशिकाएँ, पुरानी कोशिका जो मर गई रहती है वो भी जीवित हो जाती है। तो बीच बीच में जैसे ठंडी है, मौसम है, तो हम संजीवनी वटी भी खा सकते हैं। उदाहरण के लिए जड़ी बूटी से तैयार होने वाली च्यवनप्राश एक रसायन है जिसमें अनेक औषधियों को मिलाकर बनाया जाता है और आंवला भी रहता है। तो आंवला भी बहुत पावरफुल चीज़ है जिसका रिसर्च हुआ था, डायमंड ने, साइंटिस्ट ने रिसर्च किया था। एक देसी आंवला में 500 अंडे का पावर होता है। पाँच हज़ार वर्ष पहले इजिप्ट के राजा गिलमेश ने चीन की चिकित्सा पद्धति के आधार पर उम्र रोकने का एक पूरा कार्यक्रम तैयार किया था। हजारों वर्ष पहले ग्रीस ने भी महिला शहद और एक विशेष प्रकार के तेल के जरिए अपनी उम्र को बढ़ाने से रोकती थी। करीब 2000 वर्ष पहले इजिप्ट के एक मशहूर रानी हुई थी, जिसका नाम क्लियोपात्रा कहा जाता है कि वो बहुत सुंदर थी और अपनी सुंदरता को कायम रखने के लिए वो गधी के दूध का इस्तेमाल करती थी। आपको ये बता दें कि अजीब लग रहा है, लेकिन अब ये दूध एक बार फिर बाजार में बिकना शुरू हो गया है। ऐसे एक लीटर दूध की कीमत पाँच से सात हजार प्रति लीटर के बीच होती है और सुंदर दिखने के लिए ब्यूटी प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। सातवीं शताब्दी में चीन की महारानी वू ज़ेतियान अपनी त्वचा को जवान रखने के लिए एक विशेष प्रकार के पौधे से बनी औषधि का इस्तेमाल करती थी। इस पौधे को अंग्रेज में मदर वॉट प्लांट कहते हैं। एंटी एजिंग प्रोडक्ट का बाजार। दुनिया भर में एंटी एजिंग प्रोडक्ट्स यानी ऐसे उत्पाद हैं जो आपकी बढ़ती उम्र को रोकने का दावा करता है, उनका बाजार तीन लाख अट्ठासी हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा का है। इस तरह के प्रोडक्ट्स की सबसे ज़्यादा मांग चीन, ऑस्ट्रेलिया, भारत और दक्षिण कोरिया जैसे देशों में है। सिर्फ इन्हीं देशों में एंटी एजिंग प्रोडक्ट्स का बाजार वर्ष 2027 तक एटी थ्री थाउजेंड करोड़ रुपए से ज़्यादा का हो जाएगा। गूगल वेंचर्स की शुरुआत करने वाले अमेरिकी उद्योग बिल मैरिस ने कुछ वर्ष पहले दावा किया था कि विज्ञान और तकनीक की बदौलत इंसान कम से कम 500 वर्ष तक जीवित रह सकता है। वर्ष 2013 में इस दिशा में काम करने वाली एक कंपनी कैलिको की स्थापना की गई। ये ये कंपनी दुनिया की बड़ी बड़ी दवा कंपनी और मेडिकल संस्थानों के साथ मिलकर ऐसे प्रोडक्ट्स पर काम कर रही है, जिसका उद्देश्य इंसानों का उम्र को बढ़ाना है। ये कंपनी उन्नीस हजार करोड़ रुपए की फीडिंग के साथ फंडिंग के साथ इंसानों की उम्र बढ़ाने की योजना पर काम कर रही है। तो ऐसे ऐसे संत भी हुए जो कि 300 वर्ष तक जिए हैं और एक बहुत बड़े संत बहुत बड़े एक योगी हो गए जो चांग देव है, जो कि 1400 साल तक जीवित रहे। चांग देव आप सर्च कर सकते हैं नेट में। और उड़िया बाबा भी लगभग तीन सौ, साढ़े तीन सौ वर्ष जीवित थे और भी बाबा लोग जिए हैं। तो हो सकता है अगर आप जैसे कि हिमालय में कई लोग जाके रहते हैं तो ऑक्सीजन अच्छी मिलती है शुद्ध, जिसके कारण उसकी उम्र बढ़ जाती है, जिसके कारण वो और जीते हैं। तो कई उपाय हैं जो हम कर सकते हैं, जैसे आंवला खाने से भी उम्र बढ़ता है, आंवला है, संतरा है, आप अच्छे अच्छे चीज़ खाएँ और च्यवनप्राश खाएँ, ये सब चीज़ें आपको उम्र बढ़ाएगी। जय श्री राम।